बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Tax Laws का आज हमारा इलेवेंथ लेक्चर है, जिसके अंदर हम Second Head of Income, Income from Property को स्टार्ट करेंगे और इसको डील करेगा सेक्शन 15। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। सबसे पहले हम समझते हैं कि Income from Property होती क्या है। According to section 15 subsection 1, the rent received or receivable by a person for a tax year other than rent exempt from tax shall be chargeable to tax in that year. यानी सेक्शन 15 का सबसेक्शन 1 हमें ये बता रहा है कि अगर हम किसी भी प्रॉपर्टी से रेंट को रिसीव करते हैं या वो रिसीवेबल होगा किसी भी एक टैक्स ईयर के लिए, उस रेंट के अलावा जो कि एग्जेम्प्ट है, जो हम आगे जाके पढ़ेंगे, shall be chargeable to tax in that year. तो उस साल में जिस साल का वो रेंट बनता होगा वो टैक्स जो है वो चार्जेबल होगा, यानी उस अमाउंट के ऊपर, उस रेंट के ऊपर टैक्स लगेगा। अब हमें इसमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो हैं वो देखने हैं, याद रखने हैं कि कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो कि प्रॉपर्टी की जो रेंट है उसको रिसीव करने के लिए हमें चाहिए होंगी। Property means land and building only, यानी कि वो प्रॉपर्टी जो होगी वो लैंड या बिल्डिंग पर मुश्तमिल होगी। इसके अलावा अगर कोई प्रॉपर्टी होगी तो वो इस डेफिनेशन के अंदर या सेक्शन के अंदर फॉल नहीं करेगी। Rent is taxable on actual basis, यानी कि जितना actually tax receive, sorry rent जो है वो रिसीव किया जाएगा उसके ऊपर टैक्स लगेगा। तो एक्चुअल बेसिस के ऊपर, अगर अक्रूअल बेसिस है यानी कि हमें अगले साल का रेंट जो था वो पहले मिल गया है या पिछले साल का मिला है, तो इस तरह से जो रेंट रिसीव होगा वो वाला रेंट टैक्सेबल नहीं होगा। ये सिर्फ उसी टैक्स ईयर के अंदर जिसके अंदर वो बनता था और उसमें रिसीव हुआ है वही जो है वो टैक्सेबल होगा। हायर ऑफ एक्चुअल रेंट और fair market rent will be taxable. यहाँ पे ये पॉइंट या-, याद रखना है कि जो प्रॉपर्टी है उसकी जो फेयर मार्केट रेंट होगा वो टैक्सेबल होगा, यानी कि अगर आपका जो एक्चुअल रेंट है वो उस फेयर मार्केट रेंट से कम है, फॉर एग्जांपल एक प्रॉपर्टी कहीं पे लोकेटेड है, वहाँ पे रेंट बनता है 40,000 और जो हमने उसको अगर किराए पे दिया हुआ और हमने उनसे किराया तय किया हुआ 30,000, तो जो 40,000 है वो टैक्सेबल होगा। हालांकि हमें 30,000 मिलता है, लेकिन टैक्सेबल को कौन सा होगा, फेयर मार्केट रेंट जो होगा 40,000 टैक्सेबल होगा। उसके बाद the rent should be the consideration of the use और ऑक्यूपेशन, यानी कि वो किसी इस्तेमाल में होगी प्रॉपर्टी या फिर उसके ऊपर जो है वो उसके अगेंस्ट कोई कंसिडरेशन पे कर रहा होगा, तो वो जो पैसे पे कर रहा होगा वो रेंट की डेफिनेशन के अंदर आएगा। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जो कि हमें याद रखने हैं इस प्रॉपर्टी की जो इनकम है उसके लिहाज से। उसके बाद हमने देखना है कि कौन-कौन सी अमाउंट्स चार्जेबल टू टैक्स होंगी। इसमें normally rent chargeable to tax या आरसीटी का वर्ड यूज़ किया जाता है Income from Property के लिए। तो हमें ये देखना है कि कौन-कौन सी अमाउंट है इस Income from Property के अंदर जिसके ऊपर टैक्स लगेगा। तो हमारे पास जो है following items will be added in Income from Property as rent chargeable to tax. पहली आइटम है रेंट रिसीव्ड और receivable, higher of actual rent और फेयर मार्केट वैल्यू जो अभी हमने डिस्कस किया था, ये एक अमाउंट जो है वो टैक्सेबल होगी।
Forfeited amount, token money under a contract of sale, यानी अगर हमने किसी के साथ एग्रीमेंट किया हुआ है और उस एग्रीमेंट को फोरफीट कर दिया, जैसे हम आम बयाना करते हैं ना टोकन मनी, उसके अंदर क्या होता है कि एग्रीमेंट से पहले हम कुछ अमाउंट दे देते हैं जिससे हम उसको प्रॉपर्टी सेल या परचेज़ कर रहे होते हैं। तो अगर कोई ऐसी अमाउंट थी वो फोरफीट हो गई, किसी ने हमसे प्रॉपर्टी ख़रीदनी थी लेकिन उसने जो था वो कॉन्ट्रैक्ट जो था वो फोरफीट कर दिया, तो उसकी जो टोकन मनी होगी वो जो है वो फोरफीट हो जाएगी, यानी वो हमारे पास रह जाएगी तो वो टैक्सेबल हो जाएगी। Payment by tenant on behalf of owner, कि मालिक जो था, मालिक मकान के बिहाफ के ऊपर या उस प्रॉपर्टी का जो मालिक था उसके बिहाफ के ऊपर किराएदार ने कोई भी पेमेंट की होगी तो वो भी टैक्सेबल होगी। One tenth of unadjustable advance received from tenant, यानी कि अगर किराएदार से कोई अनएडजस्टेबल एडवांस, जैसे उमूमी तौर पर होता है कि अगर हम कोई प्रॉपर्टी या घर किराए पे लेते हैं तो वो कहते हैं कि जी हमें एक महीने का एडवांस दें और एक महीने का किराया जो है वो दें, तो वो जो एडवांस होता है वन मंथ का वो अनएडजस्टेबल होता है, यानी कि वो सिक्योरिटी पर्पज़ के लिए रखा जाता है, मेंटेनेंस के लिए। तो उसकी जो वन टेंथ अमाउंट होगी बाय डिफ़ॉल्ट हर हर दफ़ा वो अमाउंट जो है वो टैक्सेबल होगी। और वन टाइम बेसिकली दिया जाता है जब किराए पे कोई घर या प्रॉपर्टी ली जाती है, तो वन टेंथ उसका टैक्सेबल हो जाएगा उस साल के अंदर। इरिकवरेबल रेंट रिसीव्ड, ये कोई हमारा पुराना रेंट था, किराएदार छोड़ के चले गए, हमें उम्मीद नहीं थी कि वो हमें रिसीव होगा और बाय चांस वो किसी भी तरह से हमें वो अमाउंट किसी साल के अंदर मिल जाती, तो उस साल जिस साल वो मिली है उसके अंदर वो क्या होगी, टैक्सेबल हो जाएगी। उन सबको जमा कर देंगे तो हमारे पास रेंट चार्जेबल टू टैक्स आ जाएगा, यानी कि बस ये पांच आइटम्स ही हैं जो कि इस प्रॉपर्टी के हेड के अंदर आएंगी, इनके अलावा कोई भी अमाउंट इसके अंदर शामिल नहीं होगी। उसके बाद हमारे पास जो चीज़ आती है वो है टैक्सेबिलिटी। यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि ये टैक्सेबिलिटी डिफरेंट होती है, पर्सन एओपी के लिए अलग तरीकाकार है और कंपनीज़ के लिए अलग तरीकाकार है। अगर पर्सन या एओपी की हम बात की जाए तो ये टैक्सेबल होती है as a separate block of income, यानी कि ये टोटल इनकम के अंदर शामिल नहीं की जाएगी। ये हेड में तो आएगी, यानी कि उस न्यूमेरिकल में शामिल होगी, लेकिन क्या होगा कि उसको हम इनर कॉलम में टोटल करके लिख देंगे और उसका टैक्स फिर टैक्स के अंदर ऐड कर देंगे, जिसको अभी हम समझेंगे। और दूसरा पॉइंट यहाँ पे याद रखना है कि इसके अंदर कोई भी डिडक्शन ऑफ एक्सपेंसेस अलाउड नहीं है पर्सन या एओपी के लिए, यानी कि पर्सन एओपी के लिए दो शराइत हैं। एक तो सेपरेट ब्लॉक ऑफ इनकम जो है उसके लिहाज से इसको टैक्स किया जाएगा, यानी इसकी अपनी अलग से स्लैब होगी और उस रेट्स के मुताबिक इसको इसके ऊपर टैक्स लगाया जाएगा। दूसरा, no deductions of expense are allowed, यानी कि इसमें से कोई भी चीज़ माइनस नहीं की जाएगी पर्सन के केस में। अब हम देखते हैं कि इसके ऊपर जो taxable as a separate block of income होगा वो किस रेट्स के लिहाज से होगा। तो यहाँ पे हमारे पास एक टेबल है जिसके अंदर लिखा है कि अगर रेंट अप टू टू लाख है तो ज़ीरो परसेंट टैक्सेबिलिटी है, टू लाख से सिक्स लाख है तो five percent of the gross amount exceeding, यानी कि जैसे नॉर्मल हम टैक्स लगाते हैं वैसे ही होगा, लेकिन इसके रेट्स और अमाउंट्स की स्लैब्स कुछ डिफरेंट हैं। तो ये जो स्लैब्स हैं ये जो है वो आपको अलग से याद करनी पड़ेंगी। जो नॉर्मल स्लैब्स हैं वो तो याद करनी ही हैं, वो तो टोटल इनकम के ऊपर लगेगा। ये वाला जो है वो प्रॉपर्टी की इनकम के लिए अलग से स्लैब्स हैं, रेट्स हैं, तो ये अलग से टैक्सेबल किया जाएगा।
उसके बाद हमारे पास आता है कि अगर हम इसकी टैक्सेबिलिटी को देखें कि किस तरह से टैक्स किया जाएगा, तो यहाँ पे हम फॉर्मेट है इसका, income from salary section twelve as it is लिखेंगे। इनकम प्रॉपर्टी को सर्कल किया गया है रेड बॉक्स से। इनर कॉलम के अंदर जितनी भी अमाउंट है, जो पांच आइटम्स हमने पढ़ी थी उनका टोटल जितना भी होगा वो इनर कॉलम में टोटल होकर यहाँ पे अमाउंट आ जाएगी और इसको आउटर कॉलम में, फाइनल कॉलम में नहीं लिखा जाएगा। इसी तरह से हम नीचे देखते हैं टैक्सेबल इनकम आ जाएगी हमारे पास, कंप्यूटेशन ऑफ टैक्स आ जाएगा, tax on other heads of income आ जाएगा। उसके बाद इस टैक्स के अंदर add tax on property income, जो ये भी हमने स्लैब देखी है इसके जो अपने रेट्स हैं उसके मुताबिक टैक्स में टैक्स जमा हो जाएगा, तो टैक्स पेबल विद रिटर्न निकल आएगा। लेकिन कंपनी के केस में ये ऐसा नहीं होगा। कंपनी के केस में income from property outer column में यानी फाइनल टैक्सेबल कॉलम के अंदर ही आएगी, जैसे हम बाकी हेड्स को टैक्सेबल करते हैं। जैसे यहाँ पे income from other source taxable हुआ हुआ है, इनकम फ्रॉम प्रॉपर्टी भी ऐसे ही टैक्सेबल होता है, इनर कॉलम में नहीं आएगी बल्कि आउटर कॉलम में आएगी। और दूसरी चीज़ कि कंपनी के केस में कुछ डिडक्शंस अलाउड होती हैं, तो वहाँ पे जो है वो ये जो स्लैब्स हैं, ये जो रेट्स हमने देखे हैं, ये सिर्फ ए ओ पी या पर्सन के लिए हैं, कंपनी के लिए नॉर्मल टैक्सेबल होगा, यानी कि उसका टैक्स टोटल इनकम में जब इनकम आ जाएगी तो टैक्सेबल इनकम के लिहाज से जैसे नॉर्मली हम टैक्स कैलकुलेट करते हैं इसको हम वैसे ही कैलकुलेट करेंगे। जब देखते हैं कि एग्जाम्पशंस हमारे पास इस जो पर्सन वाली हेड है यानी इसमें कौन कौन से एग्जाम्पशंस हैं, यानी कि अगर हम पर्सन और ए ओ पी की इनकम फ्रॉम प्रॉपर्टी कैलकुलेट कर रहे हैं तो उसमें कुछ एग्जाम्पशंस हैं। वो क्या हैं? यूज़ फॉर एग्रीकल्चर, कि अगर वो प्रॉपर्टी, ज़मीन, लैंड, बिल्डिंग एग्रीकल्चर पर्पज़ के लिए इस्तेमाल की जा रही है तो वो इस हेड के अंदर टैक्सेबल नहीं होगी, यानी कि एग्जाम्प्ट होगी। उसके बाद अगर प्रॉपर्टी ट्रस्ट है, लीगल ऑब्लिगेशन के तहत रखी गई है, रिलीजियस कोई ऑब्लिगेशन है चैरिटेबल पर्पज़ के लिए, तो भी उससे भी इनकम जनरेट जो होगी वो टैक्सेबल नहीं होगी, एग्जाम्प्ट होगी। वेलफेयर इंस्टीट्यूट है, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस हैं, उनकी भी इनकम टैक्सेबल नहीं होगी। अब यहाँ पे एक और चीज़ समझना है कि rent not chargeable under section fifteen but taxable under section thirty nine, यानी कि कुछ ऐसे चीज़ें हैं जो हमें देखने में तो रेंट या इनकम फ्रॉम प्रॉपर्टी लग रही होंगी, लेकिन एक्चुअली वो सेक्शन 15 में टैक्सेबल नहीं होंगी, बल्कि वो अदर सोर्स की इनकम है, वहाँ पे जाके टैक्सेबल होंगे। तो ये तीन चार आइटम्स हैं, ये आपने याद रख लेनी है कि अगर किसी प्रॉपर्टी को सब लेट किया गया तो उसकी इनकम इनकम फ्रॉम प्रॉपर्टी में टैक्सेबल नहीं होगी, बल्कि इनकम फ्रॉम अदर सोर्स में चली जाएगी। ग्राउंड रेंट अगर लिया जा रहा है तो वो भी इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में ली जाएगी, यानी कि कुछ प्रॉपर्टीज़ में ऐसे होता है कि उसकी जो बिल्डिंग है, कंस्ट्रक्टेड प्रॉपर्टी है, उसका तो अलग रेंट चार्ज किया जाता है और जिस ग्राउंड पे वो कंस्ट्रक्टेड होती है ना, उसका अलग से रेंट चार्ज किया जाता है। तो अगर इस किस्म का कोई मामला है तो ग्राउंड रेंट जो है वो अदर सोर्स के अंदर चला जाएगा। नेचुरल डिपॉजिट एक्सप्लोरेशन के ऊपर अगर हमें कोई वहाँ से इनकम आ रही है, जैसे कि माइंस हैं, मिनरल्स हैं, तो वो जो इनकम है वो भी अदर सोर्स के अंदर जाएगी, वो इस नॉर्मल हेड के अंदर शामिल नहीं होगी। लैंड एंड बिल्डिंग अगर दी गई है with plant and machine, normally factories वगैरह की बात यहाँ पे की जा रही है कि जिनके अंदर प्लांट एंड मशीनरी भी लगी होती है और वो लैंड और बिल्डिंग होती है, तो वो जो इनकम वहाँ से जनरेट हो रही है वो भी अदर सोर्स के अंदर चली जाएगी। उसके बाद अमाउंट रिसीव फ्रॉम एमिनिटीज़ है, यूटिलिटीज़ है, अदर सर्विस चार्जेस अगर हमें मिलते हैं, रिसीव होते हैं प्रॉपर्टी के ऊपर, तो वो प्रॉपर्टी की इनकम का हिस्सा नहीं होंगे बल्कि वो अदर सोर्सेज के अंदर चले जाएंगे। बस वो जो पांच चीज़ें हमने पढ़ी थी वही होंगी इनकम फ्रॉम प्रॉपर्टी। ये हो गया सारे का सारा कि अगर हम पर्सन या एओपी की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे इस तरह से टैक्सेबिलिटी की जाएगी। अब हम बात करते हैं कंपनी की। जैसे मैंने बताया कि एक तो नॉर्मल हेड के तौर पर इसको ट्रीट किया जाएगा, यानी कि इसकी इनकम जो नॉर्मल बाकी जैसे चारों हेड टैक्सेबल हैं वैसे ही उस उन्हीं हेड्स के साथ जमा होकर पांचवा हेड जो है वो आ जाएगा प्रॉपर्टी का। और इनके जो कंपनी है इसके केस में कुछ डिडक्शंस अलाउड हैं, यानी कि इनकम फ्रॉम प्रॉपर्टी तो वही है, दोनों में सेम है, जो पांच हमने आइटम्स पढ़ी हैं पर्सन के लिए भी वही इनकम है और कंपनी के लिए भी वही इनकम है, लेकिन कंपनी के केस में कुछ डिडक्शंस दे दी गई हैं कि वो अमाउंट्स जो हैं वो हम उसकी जो इनकम फ्रॉम प्रॉपर्टी है जो आरसीटी आएगी उसमें से हम इनको माइनस करके फिर इनकम जो है वो चार्जेबल टू टैक्स होगी। उसमें हमारे पास जो डिडक्शन है उनमें सबसे पहले repair charges one by fifth of R C T, यानी कि आपने रिपेयर चार्जेस की हैं या नहीं किए हैं या एक्चुअल एक्सपेंसेस हुए हैं तो one by fifth of R C T, यानी कि जो उस कंपनी की वो जो पांचों आइटम्स को जमा करके आरसीटी आएगा उसमें जो होगा one by fifth repair charges के तौर पर डिडक्ट कर लिए जाएंगे। यानी कि फॉर एग्जांपल वहाँ पे आता है फिफ्टी थाउजेंड की अमाउंट आ जाती है तो उसका हम वन बाई फिफ्थ निकालेंगे और वो अमाउंट जो है उसमें से आरसीटी में से माइनस कर दी जाएगी। इंश्योरेंस प्रीमियम अगर कंपनी पे कर रही है, कोई लोकल टैक्स पे कर रही है, वो प्रॉपर्टी लोन लिया हुआ है उससे कंस्ट्रक्ट की गई है, बनाई गई है, तो प्रॉफिट ऑन डेट है वो दिया गया, अगर मोर्टगेज करवाई गई है तो उसके मोर्टगेज की जो अमाउंट्स होंगी वो भी एज ए डिडक्शंस दी जाएंगी। ग्राउंड रेंट यहाँ पे एज ए डिडक्शन दिया जाएगा। Share of rent to H B F C और बैंक्स के अगर लोन लिया हुआ है और वो इस तरह से लिया हुआ है कि उसके ऊपर आपको रेंट पे करना, रेंटल बेस के ऊपर जो H B F C house building finance corporation है वो जब लोन देती है ना तो उसका रेंटल फिक्स करती है, तो वो हम जो अमाउंट एच बी एफ सी को पे करते हैं वो समझा जाता है कि वो रेंट पे किया जा रहा है, तो वो वाला जो रेंट जो उनका शेयर होगा वो रेंट का शेयर हमारी जो जो इनकम में प्रॉपर्टी होगी उसमें से माइनस कर दिया जाएगा। फिर एडमिनिस्ट्रेशन और कलेक्शन चार्जेस अगर हैं तो लेसर ऑफ एक्चुअल चार्जेस और six percent of R C T, अगर ये वाले कलेक्शन जो हैं वो डिडक्शंस दी जा रही हैं तो एक्चुअल चार्जेस जो किए गए एडमिनिस्ट्रेशन कलेक्शन के ऊपर या फिर six percent of R C T जो है वो ये भी डिडक्शन के अंदर आ जाएगा। और अगर कोई लीगल चार्जेस हैं उसके ऊपर कोई सूट चल रहा है, केस चल रहा है, उसके अंदर जितना भी खर्चा हो रहा है वो भी डिडक्शन के तौर पर वहाँ से माइनस कर दिया जाएगा। यानी कि वो पांच आइटम्स ऐड करने के बाद जो इनकम आएगी उसमें से ये पाँच छः आइटम्स जो हैं वो माइनस कर दी जाएंगी, तो फिर इनकम आ जाएगी कंपनी के केस के अंदर।
अब हम इन सबको समझते हैं एक इलस्ट्रेशन की मदद से। Mister B is earning a salary of fifty thousand per month. He is also earning income of one lakh from other source. He has received rent rupees forty thousand per month. Unadjustable deposit was also received rupees two lakh. He also claimed the deductions for repair charges one lakh. Compute his tax payable. तो यहाँ पे हमें न्यूमेरिकल पढ़ के जो चीज़ समझ आ रही है उसमें हमने सबसे पहले ये देखना है, he also claimed deduction of repair charges. तो ये क्योंकि पर्सन का केस है तो इसमें डिडक्शंस क्लेम नहीं होगी, लिखा हुआ बेशक आ जाए लेकिन इसमें से ये अमाउंट माइनस नहीं होगी। हाँ, अगर ये कंपनी का केस है तो फिर deductions repair charges one lakh minus होंगे और हमें इसको देखना पड़ेगा कि वन बाय फिफ्थ हम निकालेंगे आरसीटी का। तो वन लाख की बजाय हम कौन सा चार्जेबल करेंगे, one by fifth of RCT जो भी निकलेगा, ठीक है। तो इन वन लाख को इग्नोर कर देंगे और वन बाय फिफ्थ हम वहाँ से क्लेम कर लेंगे as a deduction in case of company. लेकिन अभी हमने इस न्यूमेरिकल को एज अ पर्सन जो है वो सॉल्व करना है। सोल्यूशन की तरफ जाते हैं, इनकम फ्रॉम सैलरी आ जाएगा six lakh, income from property जैसे मैंने बताया कि इनर कॉलम में आएगा, rent forty thousand multiply by twelve, four lakh eighty thousand inner column में लिख दिया। उसके बाद अनएडजस्टेबल डिपॉजिट हमें ऊपर नज़र आ रहा है टू लाख, इसका हम क्या करेंगे, वन बाई टेन जो होगा वो अमाउंट यहाँ पे ऐड कर दी जाएगी। Two lakh into one by ten twenty thousand, ये भी इसकी इनकम में ऐड हो जाएगा। तो टोटल आ जाएगा हमारे पास फाइव लाख। यहाँ पे इनर कॉलम में आपने लिख देना है R C T taxable as a separate block, यानी कि इस अमाउंट को आउटर कॉलम में नहीं लिखना। लेकिन अगर ये केस होता कंपनी का तो हम क्या करते, फाइव लाख को सिक्स लाख के नीचे लिखते, राइट वाले कॉलम में, यानी टैक्सेबल वाले कॉलम में, या वहाँ पे ये as a separate block of income taxable ना होता। अब हम क्या करेंगे, इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज को ऐड कर देंगे। सेक्शन थर्टी नाइन का अदर सोर्स इनकम वन लाख, तो six lakh plus one lakh seven lakh ये वाली अमाउंट होगी और फाइव लाख प्रॉपर्टी वाली अमाउंट होगी। अब हम क्या करेंगे कि सेवन लाख के ऊपर जो है वो टैक्स लगाएंगे। कंप्यूटेशन ऑफ टैक्स करते हैं, सिक्स लाख के ऊपर नील और उसके बाद tax on seven lakh minus six lakh five percent normal rate के ऊपर हम लगा देंगे तो हमारे पास ये आ जाएगी फाइव थाउजेंड। अब हम ऐड कर देंगे इसके अंदर tax on income from property. Income property का जो टैक्स होगा वो उसकी अपनी स्लैब के मुताबिक चार्ज किया जाएगा। टैक्स ऑन टू लाख हमने देखा स्लैब के अंदर नील था और tax on five lakh minus two lakh, तो हमने देखा था कि जो पहली स्लैब दो लाख से छः लाख वाली थी उसके अंदर पाँच फ़ीसद हमने टैक्स लगाना था, तो फाइव परसेंट आ जाएगा थ्री लाख का फिफ्टीन थाउजेंड। ऊपर वाला फाइव थाउजेंड नीचे वाला फिफ्टीन थाउजेंड जमा कर देंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा ट्वेंटी थाउजेंड। ये वाला टैक्स जो होगा वो पेबल विद रिटर्न होगा। और जैसे मैंने बताया कि अगर ये कंपनी का केस होता तो वो आरसीटी जो है वो इनर कॉलम में हम लिखते फाइव लाख, फाइव लाख में से जो डिडक्शन थी उनको माइनस करते, यानी कि repair charges one by fifth minus कर दिए जाते और जो अमाउंट आती है हम उसको फाइनल टैक्सेबल कॉलम के अंदर लिख देते और उसका टैक्स नॉर्मल जो टैक्स जैसे कैलकुलेट हम यहाँ पे हमने सिक्स लाख सेवन लाख के ऊपर किया है, इसी तरह से वो जो थी वो अमाउंट टैक्सेबल हो जाती। तो अब हम यहाँ पे हमारा तक हेड कंप्लीट हो जाता तो हम इसका एक पूरा ओवरऑल फॉर्मेट देखते हैं कि किस तरह से कौन-कौन सी आइटम्स आएंगी। तो यहाँ पे आपको जैसे मैंने भी बताया कि Income from property under section 15 deal करेगा। पांच आइटम जो हैं वो आरसीटी के अंदर ऐड कर दी जाएंगी और अगर कंपनी का केस होगा तो ये लेस डिडक्शन जो अलाउड हैं, जो डिडक्शंस हमने पढ़ी हैं सारी सारी डिडक्शंस में से माइनस करके फाइनल अमाउंट जो है वो टैक्सेबल कॉलम में चली जाएगी। लेकिन अगर ये पर्सन का केस होगा तो आरसीटी जो निकला होगा उसको हम टैक्सेबल करेंगे as a separate block of income. तो उम्मीद है आज वाला जो हमारा लेक्चर है वो आप लोगों को समझ आ गया होगा और ये इनकम फ्रॉम प्रॉपर्टी जो है ये यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। बस मेन आइटम आपने इसमें पूरे ओवरऑल यही याद रखनी है कि अगर पर्सन का केस होगा तो ये आरसीटी एज अ टैक्सेबल होगा as a separate block of income और कोई डिडक्शन अलाउड नहीं होगी और इसके अपने रेट्स होंगे, उस स्लैब के मुताबिक आरसीटी टैक्सेबल होगा। और अगर ये कंपनी का केस होगा तो ये जो फॉर्मेट नज़र आ रहा है कि आप आरसीटी निकालेंगे, डिडक्शंस माइनस करेंगे और इसको नॉर्मल जैसे टैक्स लगाते हैं उसके ऊपर हम एज अ टैक्सेबल कर देंगे और नॉर्मल रेट के ऊपर इसके ऊपर टैक्स निकल आएगा। तो उम्मीद है ये वाला लेक्चर आपको समझ आ गया होगा। तो इंशाल्लाह अगले लेक्चर के अंदर हम मिलते हैं जो कि होगा इनकम फ्रॉम बिजनेस का सेक्शन 18। और तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।